Very good morning students. How are you? I hope all of you will be fine. I am your teacher and today I am going to teach you English. Students, आज मैं आपको English पढ़ाऊं. सभी बच्चे अपनी English की बुक Butterfly English निकाल लिए, सभी निकाल लिए. सभी बच्चे अपनी बुक में page number 3737 open करेंगे. Open कीजी 37 page number. उकी Student, आप सभी को alphabets तो आते होंगे. सभी को आते होंगे alphabets. अच्छा बता ही, कितने alphabets होते हMom! 26. कितने alphabets होते है behave 26. तो 26 alphabets होते है involved in the extreme. इन 26 alphabets में 5. also 2 álphabets ψते हैं. प्लीजी 5 wrls, तो होते हैं, वह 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 वूते हैं,。 एंड 21 होती हैments. तो 5 vowels कौन कौन से होते हैं A, E, I, O, U कितने होते हैं 5 कौन कौन से A, E, I, O, U और 21 हमारे consonants होते हैं तो आज मैं आपको All About A and N का यूज बताऊंगी कि A और N हम कहां यूज करते हैं तो students, students A और N दोनों ही हम A के लिए यूज करते हैं तो A है उसका यूज हम कौन सोनेंट में करते हैं यानि कि जो words कौन सोनेंट से स्टार्ट होते हैं उनके लिए हम A का यूज करते हैं और जो words कौन सोनेंट से स्टार्ट होते हैं उनके लिए हम N का यूज करते हैं जैसे a cat तो जो हमारा cat है ये c हमारा क्या है consonant है इसके हागे हम क्या लगाएंगे a next एन के लिए जैसे an elephant तो e हमारा क्या है vowels a e i o u ये फाइब होते हैं vowels हमारे इसलिए हम इसका ही क्या लगाएंगे an चलिए दीड करते है a cat C, A, T, Cat यह हमारे C से स्टार्ट होदी तो यह हमारी consonant है इसके एक हम क्या लगाएंगे A, O, K Next, A, Man M भी हमारा consonant है इसके आगे भी हम A लगाएंगे A, Gun O, K, Next, A, Toy देखिए A की definition We use before a singular noun begin with a consonant sound यानि एक A हम कहा यूज करते हैं जो singular होते हैं और जो consonant से स्टार्ट होते हैं उसके लिए हम A का यूज करते हैं A उससे पहले लगा देते हैं देखिए N की definition be used and before a singular noun begin with a vowel sound जो vowel sound की आती है जो वर्ड की जिनमें बौवल साउंड निकाएंगे करते हैं उसके आगे हम क्या लगाएंगे N का यूज करते हैं तो N देखिए N एपल यह हमारी क्या है वावल है इसलिए हमने इसके क्या लगाया है N एपल नेफ्ट देखिए N ओक्स वो हमारी वावल है इसके अगे हम क्या लगाएंगे N ओक्स एपल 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 यह हमारी वावल है तो हम क्या लगाएंगे N एपल नेक्स N अम्रेला तो इसके आगे हम क्या लगाएंगे N O.K नेक्स पेज पेज नमबर 38 सभी निगा लेंगे 38 पेज नमबर लुक एड़ दा पिक्चर रीड दा वर्ड रिकॉर्जनाइज दा साउंड दैन फिल ए अबलिक N यानि कि पिक्चर देखिए उन्हें रीड कीजिए और देखिए कि कौन सा साउंड निकलना है इसमें वावल्स की या कॉंसनेंट की उसके आगे हम A और N का यूज करना है तो चलिए स्टार्ट करते हैं सर्ष पिक्चर किसकी है एरोप्लैन तो एरोप्लैन के आगे हमें क्या यूज करना है A या N बताएए वावल्स आगा कॉंसनेंट यह हमारा क्या है वावल्स की कॉंसनेंट से बताएए वावल A E I O U तो यह हमारा क्या है वावल्स तो हम वावल्स के आगे क्या लगाएंगे N तो हम इसका क्या करेंगे? A, N N, Aeroplan Next उच्छे देखिए Monkey, M, O, N, K, E, Y Monkey, M हमारा क्या है? Consonants M के आगे हमें क्या लगाएंगे? A, Consonants के आगे हम क्या लगाएंगे? A, A, Monkey A, Monkey Next उच्छे देखिए A, E, G, G A, G तो यह हमारा क्या है? Bubble है इसके आगे हम क्या लगाएंगे? A, N Next उच्छे देखिए Flag Flag F हमारा क्या है? Consonants इसके आगे हम क्या यूश्च करेंगे? A Next उच्छे Flam L भी हम क्या है? हमारी Consonants है तो इसके आगे हम क्या यूश्च करेंगे? A Next उच्छे Ink Pot I हमारी क्या है? Consonants है? नहीं Wowels है इसके आगे हम क्या यूश्च करेंगे? N Next उच्छे Bird P क्या है? Consonants है तो इसके आगे हम क्या यूश्च करेंगे? A Next उच्छे देखिए Orange वोवल है इसके आगे हम क्या यूश्च करेंगे? N आप सभी वच्छे समझ गए है ए और N का यूश्च हम कहा करते हैं? ए का यूश्च करते हैं जो वर्ष कॉंसोनेंस से स्टार्ट होते हैं और N का यूश्च वहां करते हैं जो वर्ष वह वर्वल से स्टार्ट करते हैं ऐसी आप भी प्रैक्टिस कीजिएगा Now, thank you, have a nice day